हेलो एविवान वेलकम तुमाई चैनल मैं हूँ सपना और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कच्ची केरी से बने खट्टे मीटे और चिट पटे मुरब्बी की रेसिपी यह जो मुरब्बा है ना बहुत ही जल्दी बन जाता है सिर्फ 5 मिनट में और खाने में किलो इससरी के से आमए ले हैं यह जो मिया है न और आप यहां पर कोई भी कच्ची करी ले कं sicher निसकते हैं में बहुत अंदर ऑन जो गुठ्टी होती है वो पकी गुटली होती है इसमें गूदा कम निकलता है तो यहां पर देखिए मैंने एक किलो मियों में से को कद्दू कस किया था तो इसमें से 200-300 गूदा इस तरीके से निकला है इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसके अंदर हम डालेंगे आदा कप गोड तो मैंने और इस थे मिक लिए और रहने कंगे यहां रास के साथ आपता है तो यहां पर इसको पका। नहीं होता है बस कोड़ और चीनी को मैल्ट होने तक यहां पर हमें इसको सभी के से चलाना होता है यहां पर कोड़ और चीनी अच्छे से मैल्ट हो गया है कुछ एक दो उठली रह गए तो इसको भी हम अच्छे से मैल्ट कर लेंगे उसके बाद यहां पर अब हम स्पाइसिस यानि की मसाले add करेंगे तो यहाँ पर हम सबसे पहले डालेंगे एक बड़ा चममज भुना हुआ जीरा आप इसमें यह जो मसाले हैं यह जरूर डालिएगा एक जममज मैंने यहाँ पर लाल मिर्च डाली है यहाँ पर मैंने डाला है एक छोटा चमच काला नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और बस मैरे यहाँ पर इतनी ही चीज़े डाली है आप यहाँ पर कस्मीरी लाल मिर्च, काली मिर्च कुछ भी डाल सकते हैं मसाले अपने अकॉर्डिंग एड़ कर सकते हैं लेकिन आप अगर इसमें सिर्फ यही मसाले डालेंगे तो आपका जो मुरभव है वो बहुत ही टेस्टी बनेगा तो मसालों के साथ हमने इस मुरभव को अच्छे से मिक्स कर लिया है और दिखे बस पांच मुरभव में यह जो मुरभव है बनकर तियार हो जाता है इसको पकाने में टाला है तो इसलिए इसको पकाना नहीं होता है सर scientist शीनी और गड़ को mild करने तक पकाना होता है बस और बस बस मसाले इसमें add कीजिया आपका यह जो मुरभव है वो बनकर तियार हो जाता है पांच मिनट के अंदर तो guys कैसे लगे आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो एक like किजीगा subscribe किजीगा मेरे channel को अगर आप मेरे channel पर नए है please please subscribe किजीगा तो चलिए मिलती हूँ अगली वीडियो के